Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में मैं आपको सोलह सोमवार व्रत की पूजा विधि करके दिखाने वाली हूँ। सोलह सोमवार का व्रत हम कब से शुरू करें और उद्यापन कब और कैसे करें, इसके क्या नियम हैं, सोलह सोमवार व्रत में हमें क्या खाना चाहिए, क्या भोग लगाना चाहिए और मासिक धर्म के दौरान यानी कि पीरियड के दौरान हमें सोलह सोमवार का व्रत कैसे रखना चाहिए। सोलह सोमवार का व्रत श्रावण, चैत्र, वैशाख, कार्तिक और मार्गशीर्ष मास में आरंभ करना चाहिए। श्रावण, चैत्र, वैशाख, कार्तिक और मार्गशीर्ष के महीने में सोलह सोमवार का व्रत आरंभ करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। इस व्रत को निर्जल रखना चाहिए और एक समय ही भोजन ग्रहण करना चाहिए। सोलह सोमवार व्रत में नमक नहीं खाते हैं, इसमें मीठा ही भोजन ग्रहण किया जाता है।
इस व्रत में गेहूँ के आटे में घी तथा शक्कर मिलाकर उसे हल्का भूनकर चूर्ण तैयार किया जाता है, जिसे हम चूरमा बोलते हैं। इस प्रसाद को मुख्य प्रसाद माना जाता है। किसी भी परिस्थिति में इस प्रसाद को छोड़ना नहीं चाहिए। इस प्रसाद की मात्रा भी निश्चित होती है। यदि आपने प्रथम सोमवार व्रत में 250 ग्राम यानी कि 250 ग्राम आटे का प्रयोग किया है तो आपको प्रत्येक सोमवार को इसी मात्रा में आटे का प्रयोग करना होगा।
इस व्रत में प्रसाद के रूप में चूरमा के साथ साथ किसी भी एक फल का उपयोग कर सकते हैं, परंतु जिस फल को आप एक बार उपयोग करेंगे उस फल को सभी सोमवार व्रत में उतनी ही मात्रा में उपयोग करना होगा, अन्यथा आपका व्रत खंडित हो जाएगा। तो चलिए अब हम आपको सोलह सोमवार की पूजा करके दिखाते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने पूजा के लिए चौकी लगा ली है। चौकी पर मैंने पीला कपड़ा बिछाया हुआ है। अब मैं चौकी पर शिव परिवार की फ़ोटो रखूँगी, फिर पानी का कलश रखूँगी। फ्रेंड्स, मैं पहले ही आपको बता देती हूँ, सोलह सोमवार के व्रत में कलश स्थापना नहीं की जाती है। आप चाहें तो कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। वैसे इसमें कलश स्थापना नहीं की जाती है। मैं खुद इस व्रत को चौदह साल से इसी विधि से रख रही हूँ। यहाँ पर मैंने सोलह सोमवार की कथा भी रख ली है, जल का लोटा भी रख लिया है और शिव परिवार की फ़ोटो भी रख ली है। अब मैं पंचामृत से शिव परिवार का अभिषेक करूँगी। फ्रेंड्स, सोलह सोमवार के दौरान यदि आपको पीरियड आता है तो आपको इस व्रत को छोड़ना नहीं है। इस व्रत को उसी तरह से रखना है जिस तरह से आप सोमवार का, सोलह सोमवार का व्रत रखते हैं। आपको पूजा नहीं करनी है, व्रत आपको रखना है। पूजा आपको घर के किसी भी सदस्य से करा देनी है। आपके घर में कोई बेटी हो, बेटा हो या आपके पति हो, सास हो, ननद हो, और किसी कारणवश अगर कोई घर पर नहीं है तो आप आस पड़ोस में किसी से भी ये पूजा करा सकती हैं। मगर ये सोमवार आपका सोलह सोमवार के व्रत की गिनती में नहीं गिना जाएगा। आपका व्रत तभी गिना जाएगा जब आप स्वयं पूजा करेंगी। और मासिक धर्म के दौरान आपको वही भोजन ग्रहण करना है जो आप सोलह सोमवार के व्रत में भोजन ग्रहण करती हैं। इसके अलावा आपको और अन्य चीज़ नहीं ग्रहण करनी है। यहाँ पर मैंने एक थाली में स्वास्तिक बना लिया है, उस पर मैंने भोलेनाथ को विराजमान कर दिया है, गणेश भगवान को विराजमान कर दिया है और अब मैं माता पार्वती को भी विराजमान करूँगी।
आप चाहें तो पंचामृत की सभी सामग्री को एक पात्र में मिलाकर आप एक साथ ही पंचामृत बनाकर शिव परिवार का अभिषेक कर सकते हैं, या फिर आप अलग अलग पंचामृत की सामग्री से जैसे मैंने किया है वैसे आप शिव परिवार का अभिषेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम दूध से अभिषेक करेंगे और अभिषेक करते समय हमें मंत्रों का उच्चारण करते रहना है। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। अब हम शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। अब हम दही से अभिषेक करेंगे। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्युर्मुच्यमामृतात्। फिर से शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। अब हम शहद से अभिषेक करेंगे। फ्रेंड्स, सोलह सोमवार की पूजा शाम को चार बजे के आसपास प्रदोष काल में की जाती है। ध्यान रहे, आप प्रथम सोमवार की पूजा जिस समय पर करें उसी समय पर आपको पूरे सोलह सोमवार की पूजा करनी होगी, नहीं तो आपका व्रत खंडित हो जाएगा। अब हम शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। अब हम घी से अभिषेक करेंगे। घी हमें थोड़ा ही थोड़ा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। फिर हम शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। अब फिर एक बार हम शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। घी की वजह से हमारी सारी मूर्तियाँ चिकनी हो गई हैं, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा दही सारी मूर्तियों पर डाल देंगे और सारी मूर्तियों को साफ कर लेंगे। सोलह सोमवार के व्रत में भोजन करने का और पूजा करने का एक समय निश्चित होता है। जैसे आप प्रथम सोमवार को जिस समय पर भी पूजा करेंगे और जिस समय भोजन ग्रहण करेंगे उसी समय पर आपको पूरे सोलह सोमवार की पूजा करनी है और पूरे सोलह सोमवार तक उसी समय पर आपको भोजन भी ग्रहण करना होगा, अन्यथा आपका व्रत खंडित हो जाएगा। अब हम सभी मूर्तियों को शुद्ध जल से स्नान करा लेंगे और एक तांबे की थाली में यानी कि तांबे के पात्र में सभी मूर्तियों को रख लेंगे। अब हमने सारी मूर्तियों को शुद्ध जल से स्नान करा लिया है। अब जो ये पंचामृत है इसको हम फेंकेंगे नहीं, किसी पेड़ या पौधे में डाल देंगे। अब हम सभी मूर्तियों को एक साफ कपड़े से पोंछ लेंगे। मैं सोलह सोमवार की पूजा सामग्री का वीडियो पहले ही अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
सबसे पहले हम फूलों का आसन देकर गणेश भगवान को स्थापित करेंगे और अब हम दीप प्रज्वलित करेंगे। दीपक को कभी भी बिना आसन के नहीं रखा जाता है। यहाँ पर हमने दीपक को भी फूलों का आसन दिया हुआ है। आप चाहें तो चावल का भी आसन दे सकते हैं। मैंने धूप बत्ती भी जला ली है। हम भगवान को पहले धूप और दीप दिखाएंगे और फिर हम भगवान गणेश का रोली से, चंदन से तिलक करेंगे। ओम श्री गंगणपते नमो नमः। श्री विघ्नेश्वराय नमो नमः। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। हम भगवान को दुर्वा घास, हल्दी और सुपारी और पैसे चढ़ाएंगे, फूल चढ़ाएंगे। अब हम माता पार्वती को भी फूलों के आसन पर विराजमान करेंगे। ओम श्री गौरी नमः, ओम श्री गौरी नमः। अब हम माता पार्वती का रोली से टीका करेंगे, अच्छा चढ़ाएंगे, फूल चढ़ाएंगे। अब हम शिवलिंग की स्थापना करेंगे। एक थाली में हम चंदन से स्वास्तिक बना लेंगे। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभः निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। अब हम महादेव का यानी कि भोलेनाथ का चंदन से टीका करेंगे, अच्छा चढ़ाएंगे। अब हम शिवलिंग पर काले तिल चढ़ाएंगे और भांग चढ़ाएंगे। अब हम भोलेनाथ को एक लौंग का जोड़ा अर्पित करेंगे और फूल चढ़ाएंगे, धतूरा चढ़ाएंगे और बिल्व पत्र चढ़ाएंगे। याद रखिए, बिल्व पत्र को कभी भी भगवान पर सीधा नहीं चढ़ाया जाता, हमेशा बिल्व पत्र को उल्टा ही करके चढ़ाया जाता है। अब हम भोलेनाथ को सफ़ेद फूल अर्पित करेंगे। थोड़े से हम गुलाब के फूल अर्पित करेंगे क्योंकि भगवान भोलेनाथ को सफ़ेद फूल अति प्रिय हैं। आपके पास जो भी फूल हों आप भोलेनाथ को अर्पित कर सकते हैं। अब हम फोटो में भी शिव परिवार का पूजन कर लेंगे। पहले गणेश भगवान का, भोलेनाथ का, माता पार्वती का और कार्तिकेय जी और नंदी महाराज का चंदन से और रोली से हम पूजन कर लेंगे। भोलेनाथ का हम रोली से पूजन नहीं करेंगे, सिर्फ हम चंदन से पूजन करेंगे
क्योंकि भोलेनाथ को रोली नहीं लगाई जाती है। अब हम
अब हम माता पार्वती को रोली का टीका लगा देंगे और सभी भगवान को अच्छा चढ़ा देंगे। अब हम सोलह सोमवार की कथा का भी पूजन कर लेंगे और कलश का भी पूजन कर लेंगे। अब हम वस्त्र रूपी कलावा गणेश भगवान को, माता पार्वती को और भोलेनाथ को अर्पित करेंगे। अब हम फोटो पर भी वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे और हम इत्र भी लगा देंगे सभी भगवान को, गणेश भगवान को, शिव परिवार को और भोलेनाथ को, माता पार्वती को, और फूल भी चढ़ा देंगे। हम फोटो पर बेलपत्र चढ़ाएंगे।
अब हम व्रत कथा पर और कलश पर भी फूल अर्पित करेंगे। अब हम एक जनेऊ गणेश भगवान को अर्पित करेंगे और दूसरा जनेऊ हम भोलेनाथ को अर्पित करेंगे। अब हम फल का भोग लगाएंगे। मैंने यहाँ पर फल में केले लिए हुए हैं, आप केले की जगह कोई मौसमी फल भी ले सकते हैं। अब हम माता पार्वती को सुहाग का सामान अर्पित करेंगे। सुहाग के सामान में आप सोलह श्रृंगार भी ले सकते हैं या फिर इस तरह से सात या पांच सुहाग की सामग्री ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने भोग लगाने के लिए आटे के चूरमा के लड्डू बनाए हैं। आप भोग के लिए चूरमा की जगह कोई भी खोए की मिठाई का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब हम सभी चूरमा के लड्डू का भोग लगा देंगे। सोलह सोमवार के व्रत में तीन अंगा बनाए जाते हैं। इसमें से एक अंगा भोलेनाथ के लिए निकाला जाता है, दूसरा गाय के लिए और तीसरा स्वयं के लिए निकाला जाता है। अब हम शिव पार्वती का गठबंधन करेंगे। फ्रेंड्स, पहले भी मैं अपने चैनल पर गठबंधन की कई वीडियो डाल चुकी हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। आपको गठबंधन गिनकर पूरे सात बार करना है, पांच बार नहीं करना है। आप इस बात का विशेषकर ध्यान रखिएगा। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमोस्तुते। ओम श्री गौरी शंकराय नमः। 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 ओम श्री गौरी नमः। अब हम माता पार्वती की पांच बार सिंदूर से मांग भरेंगे और पांच बार मांग भरने के बाद जो सिंदूर हमारी उंगली में लगा रह जाएगा वो हम अपनी मांग में भर लेंगे। सोलह सोमवार का व्रत कोई भी रख सकता है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो। कुंवारी कन्याएं मनचाहा वर पाने के लिए रख सकती हैं। सोलह सोमवार का व्रत सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाला व्रत होता है। अब हम दीपक का भी पूजन कर देंगे। रोली से, चंदन से, अच्छे से और फूल चढ़ा देंगे। अब हम हवन कुंड का भी पूजन कर लेंगे। रोली से, चंदन से, अक्षत से और फूल चढ़ा देंगे। फ्रेंड्स, सोलह सोमवार के व्रत में हवन करना ऑप्शनल है, फिर आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर करता है कि आप हवन करना चाहते हैं या फिर नहीं करना चाहते हैं। अब हम थोड़ी सी धूप डाल देंगे और कपूर डाल देंगे। ओम अग्नेय नमः स्वाहा। पांच आहुति हम घी की डालेंगे और फिर हम धूप की पांच आहुति गणेश भगवान के मंत्र से देंगे, पांच आहुति माता पार्वती के मंत्र से देंगे और पांच आहुति हम भोलेनाथ के मंत्र से देंगे। फिर एक एक लौंग का जोड़ा हम भगवान गणेश को चढ़ाएंगे, एक लौंग का जोड़ा हम माता पार्वती को चढ़ाएंगे और एक लौंग का जोड़ा हम भोलेनाथ को चढ़ाएंगे। और जो भोग हमने लगाया हुआ है चूरमा का, उसमें से भी हम थोड़ा सा भोग निकाल कर हवन में चढ़ा देंगे, क्योंकि भगवान को भोग अग्नि के द्वारा ही अर्पित किया जाता है।
अब हम जल पिला देंगे और हवन कुंड को शांत कर लेंगे और भगवान को भी जल पिला देंगे और हम उसके बाद आरती कर लेंगे। सबसे पहले हम गणेश भगवान की आरती करेंगे, फिर माता पार्वती की आरती करेंगे, फिर भोलेनाथ की आरती करेंगे और आरती करने के बाद हम सभी भगवान के चरण स्पर्श कर लेंगे। अब मैं आपको सोलह सोमवार के व्रत की उद्यापन विधि बता देती हूँ। सोलह सोमवार के व्रत में आपको पूरे सोलह सोमवार तक व्रत रखना होगा और सोलह सोमवार के सत्रहवें सोमवार को आपको उद्यापन करना होगा और सत्रहवें सोमवार को भी आपको इसी विधि से पूजा करनी है जिस विधि से आपने पूरे सोलह सोमवार की पूजा की है। सत्रहवें सोमवार को आपको सवा सेर गेहूं के आटे की पूड़ी का चूरमा बनाना होगा और उस चूरमे में से आपको थोड़ा सा चूरमा भोलेनाथ के लिए निकालना होगा, थोड़ा सा चूरमा गाय माता के लिए निकालना होगा और थोड़ा सा चूरमा स्वयं के लिए निकालना होगा। और बाकी का चूरमा आप अपने परिवार के सदस्यों में, अपने कुटुंब में और अपने आस पड़ोस में बांट सकते हैं। और सत्रहवें सोमवार यानी कि सोलह सोमवार के उद्यापन की विधि आपको सोमवार को सुबह के समय करनी है, शाम को नहीं करनी है। और उद्यापन की पूजा करने के बाद आपको चूरमे का प्रसाद ही ग्रहण करना है। उसके बाद आप नॉर्मल भोजन कर सकते हैं, लेकिन याद रहे उस दिन आप प्याज लहसुन वाला भोजन ग्रहण ना करें। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मैंने पूरी जानकारी दे दी है और आपको मैंने पूरी सही विधि बताई है सोलह सोमवार की। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। Bye bye.